अगर आप इस कहानी का पिछला भाग सुनना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स, एंड स्क्रीन और कार्ड तीनों जगह पर दे दूँगी और साथ में comment बॉक्स में पिन भी कर दूँगी, तो आप वहाँ से जाकर सुन सकते हैं। शिवम को सोया हुआ देखकर त्रिवेणी सोचने लगी, कहीं मैं कुछ गलत तो नहीं कर रही, जो खुद इतनी तकलीफ झेल चुका है, मैं उसे एक और तकलीफ कैसे दे सकती हूँ। और वो भी यही सब सोचते सोचते वहीं उसके बगल में ही सो गई। यहाँ वंश और पल्लवी की शादी हो चुकी थी और अब बारात वापस निकलने की तैयारी में थी। अंगद ने साक्षी की तरफ एक बार भी नहीं देखा, जिसकी वजह से साक्षी को उस पर और गुस्सा आ रहा था। आखिर समझता क्या है अपने आप को, इसकी अकड़ तो मैं ठिकाने नहीं लाई तो मेरा नाम भी साक्षी नहीं। वर्तिका उसके पास आकर बोली, वह तू अकेले में क्या बोल रही है, क्या हुआ? साक्षी बोली, कुछ नहीं यार, बस थोड़ा सा गुस्सा आ रहा है। वर्तिका बोली, किस पर, ज़रा हमें भी तो पता चले कौन खुशनसीब है जिसने हमारी साक्षी को गुस्सा दिला दिया है। साक्षी बोली, कोई नहीं यार, चल उसे तो मैं देख लूँगी, तू बता तू यहाँ क्या कर रही है, और देव देव कहाँ है जो तुझे अकेला छोड़ दिया? वर्तिका बोली, नाम भी मत ले तू उनका, अपने काम होगा तो बिना बताए गायब हो जाएंगे और फिर मुझे सुनाएंगे। साक्षी ने देखा देव अंगद के साथ उन दोनों के पास ही आ रहा था। साक्षी बोली, आ गए। वर्तिका ने उसकी तरफ देखा तो उसने सामने देखने का इशारा किया। देव ब्लैक शर्ट और ब्लू जीन्स में किसी फिल्मी हीरो से कम बिल्कुल नहीं लग रहा था। देव दोनों के पास आकर बोला, हे गर्ल्स, क्या हो रहा है, चलना है घर या फिर यहीं रहना है? वर्तिका बोली, साक्षी बोल दे, जिसको जाना है जाए, मैं भाई भाभी के साथ चली जाऊंगी। बोलकर जाने लगी तो देव ने साक्षी को देखा तो उसने अपने कंधे उचका दिए। देव बोला, वर्तिका सुनो तो यार, बोलकर उसके पीछे गया तो अंगद भी उसके पीछे जाने लगा। साक्षी बोली, ओ हेलो मिस्टर अकड़चंद, तुम तुम उनके पीछे कहाँ जा रहे हो? अंगद बोला, आपने मुझसे कुछ कहा? हाँ तो यहाँ पर तुम्हें कोई दूसरा दिख रहा है जिससे मैं बात कर रही हूँ। अंगद बोला, मुझे कैसे पता चलेगा, और वैसे भी लड़कियों के बारे में मैं ज़्यादा नहीं जानता। साक्षी ने चिढ़ के उसकी तरफ देखा और बोली, तुम तुम अपने आप को समझते क्या हो जो लड़कियों के बारे में कुछ भी बोल रहे हो? अंगद बोला, मैं अपने आप को जो हूँ वही समझता हूँ, लेकिन लड़कियाँ जैसे अपने आप को कोई तोप समझती हैं। बोलकर जाने लगा। साक्षी बोली, ओ हेलो मिस्टर अकड़चंद, अभी मेरी बात खत्म नहीं हुई है जो तुम ऐसे जा रहे हो। लेकिन अंगद अब बिना उसकी बात सुने वहाँ से चला गया और साक्षी गुस्से में दूसरी तरफ चली गई। देव वर्तिका के पीछे जाकर जल्दी से उसका हाथ पकड़कर बोला, क्या हुआ यार, कुछ बोलो तो सही। वर्तिका बोली, कुछ नहीं, जाओ अपना काम करो। देव उसे अपने पास खींचकर, तुमसे ज़रूरी तो मेरे लिए मैं भी नहीं, फिर काम कहाँ से आ गया? और उसके बालों को साइड करते हुए बोला, आज के लिए सारे काम से छुट्टी ले लिया है मैंने, वही बताने गया था। वर्तिका ने उसकी तरफ देखा तो देव ने पलकें झपका दिया। कुछ देर के बाद दोनों वंश और पल्लवी के पास आ गए।
कुछ देर बाद विदाई हुई। गाड़ी देव चला रहा था और वर्तिका उसके साथ बगल में बैठी थी। पीछे वंश और पल्लवी बैठे थे। सारे घर वाले पहले ही घर के लिए निकल गए थे। साक्षी रोहन और राखी के साथ आ रही थी, लेकिन अभी भी उसके दिमाग में अंगद का उसे इग्नोर करना ही चल रहा था। देव और वर्तिका वंश और पल्लवी को लेकर घर पहुँच चुके थे। घर पर पल्लवी का अच्छा से welcome हुआ और फिर सब थक गए थे तो आराम करने चले गए।
इधर
आठ बजे शिवम की आँख खुली तो त्रिवेणी भी उसके बगल में ही सो रही थी। सोते वक्त वो और भी क्यूट लग रही थी। शिवम ने अपने फ़ोन से एक फ़ोटो लिया और फ़ोन वहीं रख कर बाथरूम में चला गया। कुछ देर में वह किचन से दो कॉफ़ी बनाकर उसके पास लाया और उसे जगाया तो वो उठते हुए बोली, गुड मॉर्निंग मम्मा। लेकिन जैसे ही सामने शिवम को देखा तो जल्दी से उठकर बैठते हुए बोली, गुड मॉर्निंग, आप आप कैसे हैं और आपके सर में दर्द तो नहीं हो रहा ना? नहीं तो हम अभी अच्छे डॉक्टर से मिल आते हैं। सब कुछ एक बार अच्छे से चेक होने के बाद क्या पता आपको दवा खाने की ज़रूरत ही ना पड़े। शिवम मुस्कुराते हुए बोला, पहले सवाल का आंसर मैं ठीक हूँ और दूसरा मुझे जिस डॉक्टर की ज़रूरत है वो मुझे मिल नहीं सकता और जिसकी मुझे ज़रूरत नहीं उससे हर बार लोग मिलवाना चाहते हैं और तीसरा आपको मेरी इतनी फ़िक्र क्यों है जबकि ये तो मेरा रोज़ का है। त्रिवेणी को अब समझ आया कि उसने कुछ ज़्यादा बोल दिया तो कॉफ़ी का कप लेते हुए बोली, वो मैं मैं तो कल आप इतना ज़्यादा परेशान थे इसलिए पूछ रही थी, बाकी कुछ नहीं। शिवम बोलिए, चलिए अच्छा किया जो बता दिया, नहीं तो खामा खा गलत फहमी हो जाती मुझे। और काफ़ी पीकर चाबी उठाते हुए बोला, चलिए अब आपको आपके घर छोड़ दूँ। त्रिवेणी ने घड़ी देखा तो आठ बज रहे थे, फिर वो भी जल्दी से उठ गई और उसके साथ बाहर आई। शिवम ने गाड़ी बाहर निकाला तो वो आकर उसके बगल में बैठ गई। शिवम कुछ नहीं बोला तो त्रिवेणी उसे देखते हुए बोली, शिवम जी वो मैं क्या कह रही थी, आपको एक बार किसी अच्छे डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए, वो पिल्स अच्छी नहीं है और वो आपके हेल्थ को भी ख़राब कर सकती है। शिवम बोला, छोड़िए आप इन सब में मत पड़िए, वैसे भी मेरे आगे पीछे है ही कौन जिसके लिए ज़िंदा रहूँगा मैं। त्रिवेणी बोली, आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं, आप खुद के लिए भी तो जी सकते हैं। शिवम बोला, आपको कहाँ छोड़ना है बता दीजिए। त्रिवेणी बोली, मैंने कुछ कहा आपसे? शिवम बोला, मुझे इन सब बातों में कोई इंटरेस्ट नहीं है, इसलिए ये सब भूल जाइए। लेकिन ये आपके लाइफ का सवाल है, फिर ऐसा क्यों कर रहे हैं, अगर आपको कुछ हो गया तो? शिवम बोला, मर जाऊंगा तो कोई रोने वाला नहीं है। त्रिवेणी बोली, गाड़ी रोकिए, मैं ऑटो से चली जाऊंगी। लेकिन क्या हुआ जो आप ऑटो से जाएंगी? गाड़ी रोकिए, मुझे आपके साथ नहीं जाना। लेकिन क्यों, अब ऐसा भी क्या हो गया जो आपको बीच रास्ते में उतरना है? शिवम बोला। त्रिवेणी चेहरा बाहर करते हुए बोली, बताना ज़रूरी नहीं समझती मैं, इसलिए गाड़ी रोकिए। शिवम बोला, पुलिस वाले के गाड़ी में बैठी हैं और अब तो ये गाड़ी सीधे आपके घर के सामने ही रुकेगी, समझी, और कुछ नहीं। त्रिवेणी बोली, आप इतने ज़िद्दी क्यों हैं? शिवम बोला, अगर यही मैं आपके लिए भी कहूँ तो?
मैं आपकी तरह ज़िद नहीं करती हूँ। हाँ पता है, आप सीधे इनकार कर देती हैं, भले ही सामने वाला कैसा भी हो, आपको उससे क्या मतलब? त्रिवेणी बोली, आपके कहने का मतलब क्या है? छोड़िए, कुछ देर में आपका घर आ जाएगा, उसके बाद हम कभी नहीं मिलेंगे। गाड़ी रोकिए। अब क्या हो गया जो गाड़ी रोकनी है? आप रोकेंगे या फिर मैं? शिवम गाड़ी साइड करते हुए रोकते हुए बोला, आप बोलिए क्या हुआ है? दरवाज़ा त्रिवेणी खोलने लगी, लेकिन दरवाज़ा लॉक था। शिवम उसका हाथ पकड़कर बोला, हुआ क्या है और आपको यहाँ उतर कर क्या करना है? मुझे आपके साथ नहीं जाना, इसलिए आप मुझे यहीं उतार दीजिए, त्रिवेणी बोली। शिवम बोला, ठीक है, तो कौन सा आपको लाइफ टाइम के लिए लेकर जा रहा हूँ जो ऐसे गुस्सा हो रही हैं? चलिए छोड़ दे रहा हूँ आपको आपके घर, फिर कभी मत मिलिएगा। अब कुछ नहीं बोली त्रिवेणी, लेकिन शिवम का बार बार उससे दोबारा न मिलने को बोलना उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था। फिर भी उसने कुछ नहीं बोला। शिवम ने फिर से गाड़ी स्टार्ट किया और बिना कुछ बोले निकल गया। अब दोनों में से किसी ने कुछ भी नहीं बोला। कुछ देर बाद शिवम ने गाड़ी उसके घर के ठीक सामने रोकी। त्रिवेणी ने उसकी तरफ देखा तो वो सामने देखते हुए बोला, आपकी मंजिल आ गई, अब आप जा सकती हैं, और दरवाज़ा खोल दिया। त्रिवेणी गाड़ी से उतर कर जाने लगी तो शिवम पीछे से बोला, एक बार और सोच लो चश्मिश, शायद फिर कभी ना मिलूं या फिर ऐसे रास्ते पर मिलना हो जिसका कोई मतलब ना हो। त्रिवेणी रुक गई और उसके पास आकर बोली, आपके कहने का मतलब क्या है? शिवम बोला, मैं कल जा रहा हूँ और फिर शायद कभी ना मिलूँ, तो एक बार और सोच लेना कि क्या सच में तुम्हारे दिल में मेरे लिए कुछ नहीं था। त्रिवेणी ने उसकी आंखों में देखा और बोली, आपको क्या लगता है, क्या सच में मेरे दिल में आपके लिए कुछ है? शिवम बोला, दिल में क्या है ये तो नहीं पता, लेकिन आंखें बहुत कुछ कहती है, कहो तो बता दूँ, लेकिन शायद तुम उसे भी मेरा पागलपन कहो, जो अब शायद मेरे लिए मुश्किल कर देगा। तो अब जो भी कहना है तुम्हें कहना है, मैं कुछ भी नहीं कहूँगा। त्रिवेणी अभी भी उसकी आंखों में ही देख रही थी, फिर बोली, अब जब भी आप कहीं भी मिलेंगे वो आखिरी होगा, चाहे जब भी मिले, लेकिन आज वो आखिरी नहीं है, और जाने लगी। शिवम पीछे से बोला, इसका क्या मतलब? त्रिवेणी बोली, जब मिलेंगे तो आपको खुद समझ आ जाएगा। शिवम कुछ देर तक सोचता रहा, तब तक उसका काल आ गया तो वो गाड़ी लेकर निकल गया। आज का एक और दिन वर्तिका और देव के पास था। उसके बाद वर्तिका फिर से ऑस्ट्रेलिया जाने वाली थी बाकी की पढ़ाई के लिए, और देव भी किसी केस के लिए मुंबई जाने वाला था। लेकिन उसने ये बात किसी से नहीं बताई थी क्योंकि एक सीक्रेट मिशन था और उसके साथ उसके सारे दोस्त भी जा रहे थे। वर्तिका देव के साथ एक पार्क में बैठी थी जहां कुछ और भी कपल दूर दूर बैठे थे। देव वर्तिका का हाथ अपने हाथ में लेकर बोला, वर्तिका अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना और कुछ दिन तक मैं बिज़ी होने वाला हूँ, तो प्लीज़ यार देखो गुस्सा मत होना, ठीक है?
वर्तिका ने उसकी तरफ देखा तो वो प्यार से उसके चेहरे को अपने हाथ में लेकर बोला, प्लीज़ समझो, हम इस सिस्टम में इसलिए आते हैं कि किसी की लाइफ को बचा सकें, अपने देश की रक्षा कर सकें। वर्तिका बोली, मैं समझ सकती हूँ, तुम आराम से अपना मिशन कंप्लीट करना, मेरी चिंता बिल्कुल मत करना। और वैसे भी अब मैं जल्दी से अपनी पढ़ाई कंप्लीट कर लूँ, उसके बाद देखती हूँ कहाँ तक भागते हो मुझसे। देव बोला, तुमसे भागकर कहाँ जाऊँगा मैं, मेरा भागना भी तुम ही तक और मेरा रुकना भी तुम ही तक है। वर्तिका बोली, सच में ना, इस बार तुम मुझे जाने के बाद भूल तो नहीं जाओगे? देव बोला, यार तुम कुछ भी ना बोला करो, नहीं तो फिर जाने दो, तुम्हें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तब तक वर्तिका का फ़ोन बजने लगा, देखा तो वंश का था। आज उसका रिसेप्शन था और वर्तिका घर पर नहीं थी, तो इसलिए उसे जल्दी आने को बोल रहा था। वर्तिका बोली, जी भाई बस कुछ देर में आ रही हूँ, बोलकर फ़ोन रख दिया। देव बोला, क्या हुआ? वर्तिका बोली, भाई बुला रहे हैं, जाना पड़ेगा। देव बोला, जाओ, तुम्हारा ड्राइवर तुम्हें छोड़ देगा। वर्तिका उसका कॉलर पकड़कर उसके करीब जाकर बोली, ज़्यादा उड़ा ना करो, समझो, नहीं तो एक दिन सस्पेंड हो जाओगे, फिर मुझे कुछ मत बोलना। देव उसका हाथ छुड़ाते हुए बोला, तो कर दो ना सस्पेंड, मना किसने किया है, और मैं तो कब से तैयार बैठा हूँ सस्पेंड होने के लिए। वर्तिका अब उठते हुए बोली, देव उठ जाओ ना। देव, मुझे कहीं नहीं जाना, तुम जाओ। वर्तिका बोली, यार भाई ने हम दोनों को बुलाया है तो मैं अकेले कैसे जाऊंगी? देव बोला, उस साले की ऐसी की तैसी, अपनी तो कर ली और मेरा एक मिनट का सुकून भी उससे नहीं दिखता है। वर्तिका बोली, हे भाई को कुछ मत बोलो। देव उठते हुए बोला, तुम्हारे भाई को नहीं, अपने साले को बोल रहा हूँ, और मैं उसे कुछ भी बोल सकता हूँ, तुम मुझे रोक नहीं सकती, समझी? वर्तिका खींचते हुए बोली, देव। देव बोला, हाँ पता है तुम्हें बुरा लग रहा है, और फिर जल्दी से उसे उठाकर कंधे पर डाल लिया। वर्तिका बोली, देव सब देख रहे हैं, क्या बोलेंगे कि तुम मेरा किडनैप कर रहे हो। देव उसे गाड़ी में बैठाते हुए बोला, जिसको जो बोलना है बोलने दो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और उसे बैठाते हुए अपने दूसरे साइड आकर बैठ गया। वर्तिका उसका हाथ पकड़ते हुए बोली, देव जब हम बूढ़े हो जाएंगे तब भी तुम मुझसे ऐसे ही प्यार करोगे ना? कहीं तुम्हारा प्यार कम तो नहीं हो जाएगा ना, या भूल तो नहीं जाओगे मुझे? देव बोला, सच में यार तुम लड़कियों का दिमाग इन सब में कितना तेज क्यों चलता है, और कहीं अच्छी जगह चलाना होता है तो चलना तो छोड़ दो, मुझे तो लगता है ब्लॉक ही हो जाता है। वर्तिका उसे घूरते हुए बोली, कुछ ज़्यादा नहीं जानने लगे हो हम लड़कियों के बारे में, और क्या क्या जानते हो ज़रा बताओ तो, क्योंकि आज मुझे भी जानना है, वो भी सब कुछ डिटेल में। देव बात बदलते हुए बोला, मैंने ऐसे कब कहा कि मैं सब कुछ जानता हूँ लड़कियों के बारे में? अरे जैसे हम लड़के होते हैं वैसे ही लड़कियाँ भी होती हैं बस। वर्तिका उसे मारते हुए बोली, बदमाश कहे कि अभी तुम बात बदल रहे हो। देव गाड़ी काफ़ी स्लो चला रहा था तो उसका हाथ पकड़ कर बोला, जान बस करो, नहीं तो फिर से सबसे ज़्यादा शिकायत तुम ही करोगी। वर्तिका मुंह बनाकर बैठ गई। देव उसके गालों को चूमते हुए बोला, I love you, कितनी क्यूट लग रही हो, मन तो कर रहा है उठा कर ले जाऊं अपने घर, लेकिन मजबूर हूँ, बस इतना समझ लो।
वर्तिका बोली, चलो इतना भी आसान नहीं है उठा कर ले जाना, आखिर एमएलए की बेटी हूँ, कोई मामूली इंसान नहीं जो कोई भी ऐरा गैरा उठा कर ले जाए। देव बोला, मैं तुम्हें कोई ऐरा गैरा दिख रहा हूँ, होने वाला पति हूँ यार, कुछ तो रिस्पेक्ट करो। वर्तिका बोली, पता है होने वाले पति हो, हुए नहीं हो जो कुछ भी बोल दो और मैं सुन लूँ। देव ने गाड़ी अपने फ्लैट के लिए मोड़ लिया। वर्तिका ने भी कुछ नहीं कहा और वैसे ही बैठी रही। कुछ देर में देव ने गाड़ी रोकी। वर्तिका बोली, हम यहाँ क्यों आए हैं? क्योंकि किसी ने मुझे चैलेंज दिया था, इसलिए अब चलो उतरो, नहीं तो उठा कर ले जाऊँगा। वर्तिका बोली, और भाई को क्या बोलेंगे? देव ने फ़ोन निकाला और वंश को बोल दिया कि उसकी गाड़ी पंचर हो गई है, उन दोनों को आने में आधा घंटा लेट हो जाएगा। तो वंश ने ठीक है बोलकर फिर जल्दी आने को बोल दिया। देव ने भी हामी भर दी। वर्तिका बोली, तुमने भाई से झूठ बोला? देव उसे उठाते हुए बोला, आखिर होने वाले बीबी के भाई से इतना झूठ तो चलता है। और एक आंख विंक कर दिया। वर्तिका आंख फाड़े उसे देखे जा रही थी। जैसे जैसे वो देव को जान रही थी वो और भी खतरनाक होता जा रहा था। देव वर्तिका को अपने फ्लैट पर लाया और उतारते हुए बोला, तो बोलो क्या खाना है? वर्तिका उसे अपनी तरफ खींचते हुए बोली, फिलहाल के लिए तो जो खाना है वो मेरे पास है, बाकी उसकी मर्जी, वो जो भी खिला दे। देव बोला, बैठो मैं कॉफ़ी बना कर लाता हूँ, और किचन में चला गया। वर्तिका उसके पीछे पीछे आते हुए बोली, देव मैं शादी के बाद अकेले बिल्कुल नहीं रहूँगी, हम सब साथ साथ रहेंगे, माँ पापा दिव्या के साथ। देव बोला, लेकिन मेरा ट्रांसफ़र होता रहता है तो सब साथ कैसे रह सकते हैं, बीच बीच में मिलने के लिए जाते रहेंगे या फिर वो लोग मिलने आते रहेंगे। वर्तिका बोली, तो क्या हम कभी साथ नहीं रहेंगे देव? देव उसे कॉफ़ी का कप पकड़ाते हुए बोला, रहेंगे ना, मैं कुछ सोचता हूँ, तुम चिंता मत करो। दोनों आकर बाहर हॉल के सोफे पर बैठ गए और कॉफ़ी पीने लगे। कुछ देर में वंश का कॉल आने लगा। देव फ़ोन देखते हुए बोला, इस साले को भी चैन नहीं है, जब देखो तब बस परेशान करता रहता है। वर्तिका उठते हुए बोली, माँ का भी तो तीन बार कॉल आ चुका है, अब हमें चलना चाहिए। देव बोला, हाँ चलो। फिर दोनों बाहर निकल गए। शिवम को देव और वंश दोनों ने आने को बोला, लेकिन उसने किसी ज़रूरी केस का बहाना बना दिया और नहीं आया। त्रिवेणी और साक्षी सुबह से ही यहीं पर थी। कुछ देर में वर्तिका और देव भी आ गए। सारे मेहमान भी अब आ चुके थे। त्रिवेणी बार बार इधर उधर देख रही थी, लेकिन शिवम उसे कहीं नहीं दिख रहा था। साक्षी उसके पास आकर बोली, किसी को ढूंढ रही हो? त्रिवेणी बोली, नहीं नहीं तो मैं तो वर्तिका को देख रही थी, कहाँ है, दिख नहीं रही है। साक्षी बोली, हाँ सुबह से मैंने भी कितना कॉल किया लेकिन उसका कुछ पता ही नहीं चल रहा है। वर्तिका आते हुए बोली, किसका कुछ पता नहीं चल रहा है? त्रिवेणी बोली, तुम्हारा और किसका, जब से देव तुम्हारी लाइफ में आया है हम सबको तो जैसे भूल ही गई हो।
वर्तिका बोली, यार ऐसा कुछ नहीं है, और तुम दोनों कहाँ थी? मैं कब से फ़ोन मिला रही हूँ। साक्षी उसे घूरते हुए बोली, क्या कहा तुमने? तुम हम दोनों को फ़ोन मिला रही थी? वर्तिका इधर उधर देखते हुए बोली, हाँ और नहीं तो क्या। त्रिवेणी बोली, सच में ज़रा मेरी तरफ देखो तो। वर्तिका बोली, अच्छा चलो भाभी के पास चलते हैं, अकेले बोर हो रही होंगी। त्रिवेणी बोली, क्यों भाई नहीं है क्या? आरती जी आते हुए बोली, बच्चों यहाँ क्या कर रहे हो, चलो वहाँ पर वंश कब से तुम सबको ढूंढ रहा है। वर्तिका बोली, जी माँ मैं भी यही बोल रही थी, लेकिन ये दोनों सुन ही नहीं रही थी। त्रिवेणी बोली, आंटी ज़रा इससे तो पूछिए कि ये कहाँ थी सुबह से। आरती जी बोली, वो सब बाद में, तुम सब आपस में सॉल्व कर लेना, पहले जाओ देखो सब लोग तुम तीनों का ही वेट कर रहे हैं। उनकी बात सुनकर सब अंदर चली गई। वंश और पल्लवी से मिली और वहीं बैठकर कुछ देर बातें करने लगी। कुछ देर बाद सारे मेहमान जाने लगे तो आरती जी ने वर्तिका, त्रिवेणी, साक्षी तीनों को पल्लवी को अंदर ले जाकर जाने को बोल दिया तो सब उसे लेकर अंदर चली गईं। त्रिवेणी रूम में आते हुए बोली, भाभी अगर आपको रूम पसंद नहीं आया तो इसमें हमारी कोई गलती नहीं होगी, क्योंकि ये रूम सिर्फ मैंने और साक्षी ने ही सजाया है, आपकी लाडली ननद का इसमें कोई योगदान नहीं है, ये सुबह से गायब थी। वर्तिका बोली, भाभी को रूम पसंद है तो तुम लोग चुप रहो, क्यों भाभी? पल्लवी बोली, हाँ बिल्कुल, रूम काफ़ी खूबसूरत है। साक्षी बोली, वैसे भी रूम से किसको लेना देना है, जिससे लेना देना है वो तो स्मार्ट है ना, क्यों भाभी? पल्लवी बोली, चुप रहो तुम, ऐसा कुछ नहीं है। साक्षी बोली, वो तो हम सबको पता है, लेकिन हम भी इतनी आसानी से नहीं जाने देने वाले जब तक भाई हम सबको हमारा गिफ्ट नहीं दे देते। उनकी बात सुनकर सब अंदर चली गई। वंश और पल्लवी से मिली। त्रिवेणी बोली, मुझे तो मेरा फेवरेट चाहिए, और पल्लवी के साथ बैठ गई। कुछ देर में वंश आया तो सब आराम से बैठे थे। वंश आते हुए बोला, चलो बाहर निकलो। साक्षी बोली, भाई भाभी को आज हम सबके साथ रहना है, इसलिए आप अपना देख लो। वंश बोला, साक्षी मार खाकर जाना है या गिफ्ट लेकर? त्रिवेणी उठते हुए बोली, आप मुझे मेरा गिफ्ट दे दो, मैं चली जाऊंगी, बाकी आप इन दोनों को देख लो। वंश बोला, मुझे पता था यही मेरी प्यारी और क्यूट सी बहन है, बाकी दोनों का तो बस मुझे परेशान करना होता है। वर्तिका बोली, भाई मैंने कहाँ कुछ मांगा आपसे जो आप मुझे बोल रहे हो। वंश उसे साइड हक करते हुए बोला, मेरी लाडो भी सबसे प्यारी है और सबसे दुष्ट साक्षी है। और एक त्रिवेणी को और एक वर्तिका को गिफ्ट बॉक्स पकड़ा दिया। साक्षी बोली, मुझे ये नहीं चाहिए। वंश बोला, मुझे पहले से ही पता था तुम नहीं मानने वाली, तो तुम्हारा गिफ्ट तुम्हारे रूम में है, जाकर ले लो। साक्षी खुश होते हुए बोली, सच में? वंश बोला, बिल्कुल सच में, जाओ तो तुम तीनों बाय, और गुड नाइट बोलकर बाहर निकल गई। वंश ने दरवाज़ा बंद किया और पल्लवी के पास आकर बैठते हुए बोला, तो अब क्या इरादा है आपका?
पल्लवी बोली, पहले रस्म कीजिए। वंश उसका घूंघट उठाते हुए बोला, कितने दिन से इंतज़ार था इस रूम को, आपका देखिए आज इसका इंतज़ार पूरा हुआ। पल्लवी हाथ आगे करते हुए बोली, मेरा गिफ्ट और सिर्फ रूम को मेरा इंतज़ार था, आपको नहीं। वंश उसके हाथों को चूमते हुए बोला, वो तो आपको अभी पता चल जाएगा किस किस को आपका इंतज़ार था। पल्लवी बोली, मेरा गिफ्ट? वंश बोला, मतलब आप भी साक्षी से कम बिल्कुल नहीं हैं। पल्लवी बोली, जी नहीं, मेरा पहला गिफ्ट चाहिए। वंश आगे बढ़कर उसके माथे पर किस करता हुआ बोला, मैं तो हूँ ना आपका गिफ्ट। पल्लवी बोली, यही आपका गिफ्ट था? जी बिल्कुल। पल्लवी बोली, ठीक है, मैं चेंज करने जा रही हूँ, और उठ गई। तो वंश उसका हाथ पकड़कर बेड पर खींच लिया और लाइट बंद कर दिया। इधर साक्षी त्रिवेणी अपने रूम में आई तो साक्षी के लिए कोई गिफ्ट नहीं था। त्रिवेणी ने देखा तो हंसने लगी और साक्षी ने मुंह फुला लिया। वर्तिका रूम में आई तो किसी ने दरवाज़ा बंद करके उसे पीछे से पकड़ लिया। वर्तिका उसके हाथ पर अपना हाथ रख कर बोली, देव ये कौन सा तरीका है मेरे रूम में आने का? देव उसके कंधे से बाल साइड करते हुए बोला, ये मेरा तरीका है और इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, क्योंकि मुझे मेरे होने वाली वाइफ के साथ टाइम स्पेंड करना था, लेकिन किसी ने मुझे करने ही नहीं दिया, तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? वर्तिका उसका हाथ हटाते हुए बोली, अच्छा तो ये सब क्या कर रहे हो? देव वापस से उसे अपने पास खींचते हुए बोला, आज मेरा दिल तुम्हें देखकर बगावत कर रहा है, और उसकी तरफ झुकने लगा। वर्तिका बोली, देव ये सब गलत है, अभी हमारी शादी नहीं हुई है। देव उसके बालों में चेहरा छुपाते हुए बोला, तो हो जाएगी ना, और वैसे भी कल तो तुम जा रही हो, इसलिए मुझे आज तुम्हें फील करना है। वर्तिका खुद को कंट्रोल करते हुए उसके चेहरे को सामने करके हुए बोली, ठीक है तो चलो पहले शादी कर लेते हैं। देव ने ध्यान से उसे देखा जिसके चेहरे पर डर और घबराहट साफ दिख रहा था। फिर उसके प्यार को सर से चूम कर बोला, I love you, और उसे गले लगा लिया। वर्तिका ने भी उसे पकड़कर आंखें बंद कर लिया। कुछ देर बाद देव उसके कान के पास जाकर बोला, इतना ही जानती हो अपने देव को जो तुम्हें फील करने के लिए वो सब करेगा। वर्तिका आंखें खोलकर उससे दूर हुई और उसकी तरफ हैरानी से देखने लगी। देव बोला, वो तो इसलिए था कि तुम ऑस्ट्रेलिया में जाकर मुझे भूल ना जाओ, और एक आंख विंक कर दिया। वर्तिका उसे मारते हुए बोली, शैतान कहीं के, मेरी सांसें रोकने में तुम्हें मज़ा आता है ना? देव उससे बचने के लिए पूरे रूम का चक्कर लगा रहा था और वर्तिका पीछे पीछे उसे मारने के लिए दौड़ रही थी। देव भागते भागते थक गया तो बेड पर बैठते हुए बोला, बस बस, और उसका हाथ पकड़कर अपने पास खींच लिया। फिर उसे परेशान करने के लिए बोला, यार कितना दौड़ती हो तुम, पहले जन्म में उसेन बोल्ट की बहन थी क्या? वर्तिका गुस्से में बोली, देव। देव बोला, ओके सॉरी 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 बाबा, माफ़ी कर दो। वर्तिका बोली, कोई माफ़ी नहीं मिलेगी। देव उसे अपनी तरफ खींचते हुए बोला, तो फिर कैसे माफ़ी मिलेगी? वर्तिका बोली, I love you. देव बोला, I love you two three four five six. देव मैं इतने दिन कैसे रहूँगी, मुझे यहाँ सबकी बहुत याद आएगी। देव बोला, और मेरी मेरी याद तो आएगी नहीं है ना?
वर्तिका खींचते हुए बोली, देव। देव उसका हाथ अपने हाथ में लेकर शांति से बोला, देखना ये वक्त भी बहुत जल्दी कट जाएगा और फिर जब तुम्हारी पढ़ाई कंप्लीट हो जाएगी तो हम शादी कर लेंगे। वर्तिका ने उसकी तरफ देखा तो देव बोला, फिर मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगा और कभी भी नहीं। वर्तिका ने उसके कंधे पर सर रखा और आंखें बंद करके बोली, I miss you a lot. Dev बोला, मैं भी। शिवम रात को बालकनी में बैठा जाग रहा था। आज वो फिर से अकेला था तो आसमान की तरफ देखते हुए बोला, अब तो इस अकेलेपन में भी सुकून मिलता है क्योंकि ये मुझे छोड़कर नहीं जाता, वरना लोग तो कह के कब हाथ छोड़कर चले जाएं पता ही नहीं चलता। और वहीं बैठा बैठा बालकनी में ही सो गया। सुबह वो जल्दी उठा, फ्रेश हुआ और जल्दी जल्दी पैकिंग करने लगा क्योंकि उसे और अंगद को पहले ही निकलना था। तो एक बार सारा सामान ध्यान से देखने के बाद कि सब कुछ सही है, बैग उठाने के लिए आगे बढ़ा कि उसके घर का बेल बजा। तो बैग छोड़कर दरवाज़ा खोला तो सामने त्रिवेणी खड़ी थी। शिवम को तो यकीन ही नहीं हो रहा था कि क्या वो सच में खड़ी है। तो अपनी आंखों को अच्छे से मसल कर फिर से देखा तो वो गायब थी। तो हंसकर बोला, अब मुझे दिन में भी सपने आने लगे हैं। और वापस मुड़ा तो फिर से सामने खड़ी थी। शिवम सोच रहा है, यार ये क्या हो रहा है मुझे आज। त्रिवेणी उसके पास आकर उसकी टाई सही करते हुए बोली, एसपी साहब सपने नहीं हकीकत में रहना ज़्यादा बेहतर होता है। शिवम जल्दी से दो कदम पीछे लेते हुए बोला, तुम तुम सच में हो या फिर? त्रिवेणी उसका हाथ पकड़ते हुए बोली, यकीन कर लीजिए। शिवम जल्दी से बैग ठीक करते हुए बोला, यहाँ आने का रीज़न? त्रिवेणी बोली, वो आपकी तबीयत। शिवम बोला, जाने दीजिए, ठीक हूँ, आपको यहाँ नहीं आना चाहिए। क्यों? शिवम उसका हाथ पकड़कर दीवार से लगाते हुए बोला, और अगर यही मैं पूछूं यहाँ आने का रीज़न तो? त्रिवेणी चेहरा दूसरी तरफ घुमाते हुए बोली, बताया तो आपको, आपका तबीयत ठीक नहीं थी इसलिए पूछने आई थी। शिवम उसका चेहरा अपनी तरफ करके बोला, मैं मर भी जाऊं तो किसको फ़र्क पड़ता है। त्रिवेणी बोली, आ, आप ऐसा क्यों बोल रहे हैं? शिवम उससे दूर होते हुए बोला, चलिए अभी मुझे लेट हो रहा है, वैसे भी मुझे इन सब के बारे में कोई बात नहीं करनी है। त्रिवेणी बोली, आ, आप कहाँ जा रहे हैं? शिवम हंसते हुए बोला, आपसे दूर यही चाहती थी ना, तो लो अब शायद कभी नहीं मिलूंगा। त्रिवेणी घूरते हुए बोली, ये क्या बकवास है? शिवम बोला, मुझे लेट हो रहा है, आप बाहर निकलेंगी? त्रिवेणी बेड पर बैठते हुए बोली, नहीं, जब तक आप बताएंगी नहीं तब तक तो बिल्कुल नहीं। शिवम उसका हाथ पकड़कर उठाते हुए बोला, किस हक से पूछ रही हो, ना तो गर्लफ्रेंड हो ना तो फ्रेंड हो, और वाइफ का तो कोई सवाल ही नहीं उठता, तो फिर? त्रिवेणी बोली, पूछने के लिए कोई रिश्ता होना ज़रूरी है? शिवम बोला, तुम्हें क्या लगता है बिना रिश्ते के किसी के रूम में ऐसे आना क्या कहलाता है? उसके सवाल पर त्रिवेणी कुछ नहीं बोली। शिवम ने अपना ट्रॉली बैग लिया और फिर एक छोटा सा बैग और लिया और बाहर निकल गया और दरवाज़ा लॉक करके बिना त्रिवेणी की तरफ देखे सारा सामान जीप में डालने लगा। त्रिवेणी को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे और क्या नहीं, और ऊपर से शिवम साफ साफ उसे कुछ बता भी नहीं रहा था।
तो हिम्मत करके बोली, आप आप सच में नहीं बताएंगे कहाँ जा रहे हैं? शिवम उसकी तरफ देखकर बोला, मेरी चिंता मत करो क्योंकि मेरा पहले भी कोई नहीं था जिससे मैं किसी कोई शिकायत करता, और आज तो वैसे भी। बोलते बोलते उसकी आंखें भर आई तो चेहरा घुमाकर गॉगल लगा लिया और जीप में जाकर बैठने लगा। त्रिवेणी ने जल्दी से कुछ सोचा और उसका हाथ पकड़कर उसके गालों को चूम लिया। शिवम की आंखें तो हैरानी से फैल गई, आखिर ये लड़की क्या कर रही है, वो भी ऐसे खुले आम रोड पर। इसे ये भी चिंता नहीं है कि लोग क्या कहेंगे। सोचकर जल्दी से उसे खुद से दूर किया और गुस्से से बोला, ये क्या बेहूदगी है? त्रिवेणी उसकी तरफ देखकर बोली, अब जो चाहे रिश्ता बना सकते हैं, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन एक बात याद रखिएगा, पहली बार किसी को ये हक दिया है तो ईमानदारी की उम्मीद करूँगी, बाकी जो आपकी मर्ज़ी, बोलकर जाने लगी। शिवम उसका हाथ पकड़कर अंदर रूम में लाया और दरवाज़ा बंद करते हुए बोला, अब बोलो क्या था ये सब, क्या मतलब है इन सब का? त्रिवेणी बिना उसकी तरफ देखे बोली, पता नहीं, बस आपके दूर जाने के नाम से ही कुछ अच्छा नहीं लगता, कुछ अजीब सी फीलिंग होती है, रोना आता है, लेकिन ऐसा क्यों होता है मुझे खुद भी नहीं पता, तो आपको कहाँ से बताऊँ। शिवम को उसके बचपने पर मन तो किया कि गले से लगा ले, लेकिन थोड़ा परेशान करने के लिए बोला, अच्छा वो सब तो ठीक है, लेकिन अभी नीचे क्या था, ज़रा उसे भी एक्सप्लेन कर दो। त्रिवेणी इधर उधर देखते हुए बोली, वो वो तो बस कुछ समझ नहीं आ रहा था तो। शिवम थोड़ा तेज़ आवाज़ में बोला, अच्छा कुछ समझ नहीं आया तो यही सूझा करने के लिए। त्रिवेणी ने सर नीचे किए ही बोला, सॉरी। शिवम बोला, सॉरी क्यों? त्रिवेणी बोली, वो मैंने आपको आपको बुरा लगा होगा इसलिए। शिवम बोला, तो अब क्या सोचा है? जी किस बारे में? तो अब मैं जाऊं? त्रिवेणी ने उसकी तरफ देखा तो शिवम भी उसे ही देख रहा था। त्रिवेणी की आंखों में अभी तक के ठहरे हुए आंसू गालों पर आ गए, जिसे देखकर उसके दिल में एक अजीब सा दर्द हुआ और उसने उसे जल्दी से खींचकर गले लगा लिया और उसके सर पर प्यार से हाथ रख कर बोला, शांत हो जाओ चश्मिश, तुमने कुछ गलत नहीं किया। जब हम किसी से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और हमें कुछ समझ नहीं आता तो अक्सर ऐसी गलतियां हो जाती हैं जो तुमने किया अपने प्यार को खोने के डर से, और इसमें कुछ भी गलत नहीं है क्योंकि मैं भी तुमसे बहुत प्यार करता हूँ। कुछ देर में जब वो शांत हो गई तो उसका चेहरा पकड़ कर बोला, अब भी बोलोगी कि प्यार नहीं करती? त्रिवेणी बोली, मुझे नहीं पता, और वापस से उसके गले लग गई। शिवम उसके कान के पास बोला, हे चश्मिश, ये सब नहीं चलेगा, I love you तो तुम्हें बोलना ही पड़ेगा, नहीं तो सोच लो। त्रिवेणी उससे दूर होते हुए बोली, ठीक है तो अब आपको लेट नहीं हो रहा है क्या? शिवम उसे अपने पास खींच कर बोला, नहीं, अभी अभी जो तुमने किया ना उसके बाद लेट तो क्या, मुझे तो लग रहा अब नींद भी नहीं आने वाली, इसलिए सोच रहा हूँ। त्रिवेणी बोली, नहीं वो वो बस गलती से हो गया था, मेरा ऐसा कुछ भी करने का इरादा नहीं था, तो अब आप आराम से जा सकते हैं। शिवम उसकी आंखों में देखते हुए बोला, सोच लो, सच में जाऊं? त्रिवेणी ने उसकी तरफ देखा तो उसकी आंखें फिर से भर आई। शिवम बोला, अब ये क्या है? त्रिवेणी धीरे से बोली, वापस कब आएंगे? बोलकर सर झुका लिया।
शिवम उसकी आंखों को साफ करते हुए बोला, जल्द ही वापस आऊँगा, मेरा इंतज़ार तो करोगी ना? त्रिवेणी ने सर हाँ में हिला दिया। शिवम बोला, अच्छा इंतज़ार तो करने का रीज़न बता दो। त्रिवेणी उसके सीने से सर लगाते हुए बोली, आप जानते हैं फिर भी मुझे परेशान कर रहे हैं। शिवम बोला, जानता हूँ, फिर भी एक बार सुनना चाहता हूँ, यकीन करना चाहता हूँ, कहीं मेरा वहम तो नहीं है। त्रिवेणी उसकी तरफ देखते हुए बोली, तो बताइए यकीन दिलाने के लिए क्या करूँ? शिवम उसके सर को चूमते हुए बोला, मेरा इंतज़ार करना, मिशन कंप्लीट करके जल्द ही वापस आऊँगा। तब तक उसका फ़ोन बजने लगा तो देखा अंगद था, तो फ़ोन उठाकर बोला, आ रहा हूँ, बाहर इंतज़ार करो, बोलकर फ़ोन रख दिया और त्रिवेणी को देखकर बोला, कैसे आई हो? त्रिवेणी बोली, अपने गाड़ी से। शिवम बोला, ओके तो फिर अब मुझे निकलना होगा, मेरे आने तक अपना ध्यान रखना। त्रिवेणी उसके गाल पर किस करके बोली, जल्दी आइएगा। शिवम बोला, हम्म, और उसका हाथ पकड़कर बाहर आया और उसकी गाड़ी के पास ले जाकर बोला, अपना ध्यान रखना। त्रिवेणी बोली, आप भी, और उसके गले लग गई। एक टाइट हग किया और जल्दी से दूर होकर अपनी गाड़ी में बैठकर वहाँ से निकल गई। शिवम सर ऊपर करके बोला, thank you महादेव, और फिर अपनी गाड़ी में बैठकर निकल गया। वर्तिका को देव, वंश, पल्लवी और उसकी माँ पापा छोड़ने आए थे। सब उसे बारी बारी कुछ ना कुछ बोले जा रहे थे और वो सिर्फ हाँ या ना में सिर हिला रही थी। कुछ देर बाद उसकी फ़्लाइट अनाउंस हुई तो सब बारी बारी से उससे गले मिले और लास्ट में देव को अकेला छोड़कर कुछ दूर पर चले गए। वर्तिका उसके जल्दी से गले लग गई। देव बोला, हम्म, इस बार कोई लापरवाही नहीं, अपना ध्यान रखना और परेशान मत होना, मैं फ्री होकर कॉल करूँगा, ठीक है? वर्तिका बोली, आई मिस यू. देव बोला, मैं भी कुछ देर में चेकआउट होने का टाइम हो गया। तो देव उसके गाल पर हाथ रख कर बोला, I love you and I miss you. फिर सबने आकर उसे बाय बोला। वर्तिका अंदर चली गई और सब लोग अपने अपने काम में चले गए। देव के पास शिवम का कॉल आया तो वो उससे मिलने चला गया। त्रिवेणी अपने घर चली गई। साक्षी अभी भी अंगद को लेकर परेशान थी, आखिर वो अपने आप को समझता क्या है जो इतना कर रहा है। फिर खुद को देखते हुए बोली, मैं भी तो ठीक ही दिख रही हूँ, फिर क्या प्रॉब्लम है जो उसने ऐसा बोला। नहीं नहीं साक्षी, मुझे नहीं उसके बारे में सोचना ही नहीं है, अगर मिल गया ना तो मैं उसका भरता बना दूंगी, बेवकूफ़ कहीं का। और बाहर निकल गई। सब लोग अपने अपने काम में एक बार फिर से बिजी हो चुके थे। वर्तिका ऑस्ट्रेलिया पहुंच चुकी थी और शिवम अंगद मुंबई पहुंच चुके थे। त्रिवेणी भी अपनी एनजीओ के लिए जाने की तैयारी कर रही थी। इस बार उसके साथ साक्षी भी जा रही थी। दोनों को दो दिन बाद निकलना था तो आज दोनों साथ में शॉपिंग करने वाली थी। साक्षी त्रिवेणी के घर आई तो वो बाहर कहीं नहीं दिखाई दी, तो उसके मम्मी से पूछा, आंटी त्रिवेणी कहाँ है? तो उन्होंने बता दिया कि ऊपर अपने कमरे में है। साक्षी खुद से बोली, ये लड़की भी ना कुछ दिन से कुछ ज़्यादा ही बिजी हो गई या पता नहीं क्या क्या चलता रहता है इसके दिमाग में। चलो थोड़ा आज डिटेल में पूछा जाए आखिर माजरा क्या है। भाई कहीं कोई इसकी लाइफ में भी तो नहीं आ गया और उसने मुझे एक बार बताया भी नहीं। अगर ऐसा हुआ ना तो फिर तो आज ये मुझसे नहीं बचने वाली।
मतलब हद होती है यार, ऐसा थोड़ा ना होता है। बोलते बोलते उसके रूम में पहुंची तो त्रिवेणी ब्लैंकेट से खुद को पूरी तरह से ढककर सो रही थी। साक्षी थोड़ा तेज से बोली, मतलब यहाँ मैं इसके बारे में क्या क्या सोच रही थी और एक ये है जो अभी भी सो रही है। सच में साक्षी तू भी ना कुछ भी सोचती रहती है। और उसका ब्लैंकेट हटाते हुए बोली, वो कुंभकर्ण की बहन उठ जा, दस बज गए हैं, चलना नहीं है क्या तुझे जो अभी भी सो रही है। त्रिवेणी वापस से ब्लैंकेट लेकर बोली, सोने देना यार, कितना परेशान करती है। साक्षी बोली, क्या मैं परेशान कर रही हूँ कि तू मुझे परेशान कर रही है, और मैं यहाँ क्या क्या सोच रही हूँ कि तू किसी के सपने देख रही है और एक तू है जो यहाँ कुंभकर्ण की तरह सो रही है। त्रिवेणी अब उठते हुए बोली, सच में तेरा दिमाग खराब हो गया है, इसलिए तेरे दिमाग में दिन भर यही सब चलता रहता है। साक्षी अब खुद से बोली, क्या सच में मेरा दिमाग खराब हो गया है? त्रिवेणी उसे देखते हुए बोली, यार अब खुद से क्या बड़बड़ा रही है, अच्छा ठीक है जाओ नीचे कॉफ़ी बना कर लेते आओ फिर चलेंगे। साक्षी उसे पिलो से मारते हुए बोली, एक तो अभी इतना लेट उठना है, ऊपर से तेरा सारा काम भी मैं ही करूं, अरे कुछ तो शर्म किया कर। त्रिवेणी बाथरूम में जाते हुए बोली, वो तो किसी और के सामने आएगी, तेरे सामने थोड़े ही। साक्षी ने उसकी बातों का बिना ध्यान दिए ही बड़बड़ाते हुए नीचे चली आई। वर्तिका अब अपने कॉलेज में बिजी हो गई थी और देव भी जाने की तैयारी में लग चुका था। कुछ देर में साक्षी दो कप कॉफ़ी लेकर त्रिवेणी के रूम में आई तो वो अभी भी बाथरूम में थी, तो आकर एक कप कॉफ़ी उठाकर पीने लगी और उसका फ़ोन देखा तो लॉक था। साक्षी ये अपने फ़ोन में कब से लॉक करने लगी और इसके फ़ोन में ऐसा भी क्या है जो लॉक लगा है? फिर खुद से बोली, साक्षी कुछ तो गड़बड़ है और अब तुझे ही ये कंफर्म करना होगा आखिर यहाँ चल क्या रहा है। कुछ देर बाद त्रिवेणी बाहर आई। साक्षी तो आराम से बैठकर कॉफ़ी पी रही थी और कुछ सोच रही थी, तो उसने भी एक कप उठा लिया और उसे देखते हुए बोली, क्या चल रहा है तेरे दिमाग में जो इतनी शांति है? वो तो तू बताएगी, मुझे कैसे पता होगा? त्रिवेणी बोली, तेरे दिमाग में क्या चल रहा है मुझे कैसे पता होगा, ज़रा बताओ तो। साक्षी उसे घूरते हुए बोली, तेरे फ़ोन में क्या है जो तुमने उसे लॉक लगाया है, ज़रा बता तो। त्रिवेणी जल्दी से अपना फ़ोन उठा कर बोली, काका कुछ नहीं, कुछ भी तो नहीं, और लॉक इसलिए लगाया है कि डाटा चोरी ना हो। साक्षी बोली, और तुम्हारा डाटा कौन चोरी कर रहा है, ज़रा ये भी बताओ तो। त्रिवेणी बोली, छोड़ना यार, क्या इन सब के चक्कर में पड़ी है, चल अब जल्दी से बता क्या पहनूं फिर चलते हैं। साक्षी उसे ध्यान से देखते हुए बोली, हम्म मतलब तुम मुझसे कुछ छुपा रही हो है ना? त्रिवेणी अलमारी से कपड़े निकालते हुए बोली, ऐसी कोई बात नहीं है यार, तू फालतू सोच रही है। साक्षी बोली, ठीक है, जिस दिन मुझे पता चला तुमने मुझसे कुछ छुपाया है फिर देख लेना मैं क्या करती हूँ। त्रिवेणी उसकी तरफ दुखते हुए बोली, यार तू ऐसा क्यों बोल रही है? साक्षी बोली, छोड़ो, तुम सब मुझे कुछ समझते ही नहीं हो, इसलिए तो कुछ नहीं बोलते।
त्रिवेणी बोली अच्छा ठीक है, बता रही हूँ, लेकिन प्रॉमिस कर हल्ला नहीं मचाएगी। साक्षी उसके चेहरे के तरफ़ देखते हुए बोली मतलब? त्रिवेणी बोली मतलब कुछ नहीं, पहले प्रॉमिस करो। साक्षी बोला अच्छा प्रॉमिस, अब बोल ऐसा भी क्या है जो तुझे प्रॉमिस की ज़रूरत पड़ गई? त्रिवेणी ने आंख बंद करके एक गहरी सांस लिया और उसका हाथ पकड़कर बैठते हुए उसकी और शिवम की सारी बातें थोड़ा कटपिट करके बता दिया। साक्षी ने सुना तो गुस्से में उसे लगातार घूरे जा रही थी। त्रिवेणी ने हल्का सा उसकी तरफ़ देखा, फिर बोली, यार प्लीज़ ऐसे गुस्से में मत देखना, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था तो मैं क्या करती, और जब वो जाने लगा तो कुछ अच्छा नहीं लगा और उसकी आंखों में आंसू मुझे बेचैन कर रहे थे, जैसे सब कुछ खत्म हो रहा था। साक्षी अभी भी बिना कुछ बोले बस उसे घूरे ही जा रही थी। त्रिवेणी बोली, यार अब सब कुछ तो बता दिया ना, अब ऐसे लुक क्यों दे रही है? और ये बात मैंने सबसे पहले तुझे ही बताई, वर्तिका को भी नहीं पता है, और एक तू है तो। साक्षी बोली, अच्छा और किसको किसको नहीं पता है ज़रा वो भी बता दे। त्रिवेणी उठते हुए बोली, तेरे सिवा किसी को नहीं बताया। अच्छा तो जो मैं इतने दिन से पूछ रही थी तब तो तूने साफ इनकार कर दिया और अब सारा कांड अकेले ही कर डाला और अब सफाई भी दे रही है कि सबसे पहले मुझे बताया। वाह बेटा जी, सही है सब तुम्हारा। त्रिवेणी बोली, यार उन्होंने अचानक से बोला तो मुझे कुछ समझ नहीं आया, फिर धीरे धीरे उनकी बातों से और केयर और सिचुएशन सब मैं। फिर उठते हुए बोली, अब सब तुझे मैं कैसे समझाऊं, जब उनके बीमार होने के बारे में पता चला तो बहुत अजीब सी फीलिंग हुई और उसके बाद उनकी फैमिली और सब कुछ एकदम यार सब कुछ अचानक हुआ, तो तू समझ ना, मुझे तो तू जानती है ना। साक्षी उसी अपनी तरफ घुमा कर बोली, अच्छा तो कल को किसी और के पास भी सेम सिचुएशन होगी तो तुझे उससे भी प्यार हो जाएगा। त्रिवेणी ने उसकी तरफ देखा तो सवालिया नज़रों से उसे ही देख रही थी। त्रिवेणी ने कुछ नहीं बोला, उसे समझ नहीं आ रहा था क्या बोले। साक्षी बोली, बोल क्या तुझे उससे भी प्यार हो जाएगा? त्रिवेणी ने बस ना में गर्दन हिला दिया। साक्षी बोली, क्यों? जब तुझे उसकी सिचुएशन देखकर उस पर दया खाकर प्यार हुआ है तो कल किसी और के साथ भी तो तुझे हो सकता है ना। त्रिवेणी उससे दूर होते हुए बोली, कोई दया खाकर प्यार नहीं हुआ है, बस मैं उनको किसी दर्द या तकलीफ़ में नहीं देख सकती। वही तो मैं भी पूछ रही हूँ, अगर उसकी फैमिली होती और उसके पास कोई प्रॉब्लम नहीं होती तो तुम्हें उससे कभी प्यार नहीं होता है ना। त्रिवेणी साक्षी की बातों से अब सच में कंफ्यूज्ड हो चुकी थी। आखिर क्या था उसके मन में शिवम के लिए? क्या सच में उसने दया खाकर उसके प्यार को एक्सेप्ट किया है या सच में वो उससे प्यार करने लगी है? साक्षी उसे बेड पर बैठाते हुए बोली, देख त्रिवेणी, तू मेरी बेस्ट फ्रेंड है और शिवम को भी मैंने फ्रेंड बोला है और मैं चाहती हूँ तुम दोनों साथ में खुश रहो, लेकिन यार सच में वो काफ़ी अच्छे इंसान है, तो तू उन पर कोई सिचुएशन की वजह से प्यार मत करना, तू उनसे पूरे दिल से प्यार करना, समझी?
अगर तुम्हें अभी भी टाइम चाहिए तो ले ले, लेकिन पूरे दिल से सब कुछ एक्सेप्ट कर, उसके बाद तुझे देख सब कुछ कितना सुंदर हो जाएगा। त्रिवेणी ने उसे देखा तो उसने पलके झपका दिया तो वो जल्दी से उसे गले लग कर बोली, thank you मुझे सब कुछ क्लियर करने के लिए, मुझे समझाने के लिए। तेरे जैसी दोस्त हर किसी को मिले, लव you. साक्षी बोली, ओ मैडम बस कीजिए, अब थोड़ा सा प्यार हमारे होने वाले जीजू के लिए भी बचा कर रखो और चलो अब जल्दी से तैयार हो जाओ, अब बहुत लेट हो चुका है। त्रिवेणी उसे मारते हुए बोली, I hate you. साक्षी बोली, हाँ पता है, चल अब तैयार हो जा, नहीं तो सच में लेट हो जाएगा। कुछ देर में दोनों तैयार होकर मार्केट के लिए निकल गईं और साथ में ढेर सारी शॉपिंग किया। शॉपिंग करने में अब दोनों को शाम हो चुकी थी। त्रिवेणी बोली, साक्षी एक काम कर, तू आंटी को कॉल कर दे, तू आज मेरे साथ रहेगी। साक्षी उसे देखते हुए बोली, क्यों, कहीं तू मेरे साथ कुछ ऐसा वैसा तो नहीं करना चाहती? त्रिवेणी ने उसे घूरा तो वो अच्छे से बैठते हुए बोली, नहीं मैं बस ये सोच रही थी कहीं तुझे। त्रिवेणी बोली, चुप कर, नहीं तो अभी तुझे गाड़ी से बाहर फेंक दूंगी, फिर करते रहना अपना फालतू का बकवास, जब देखो तब बस यही सब चलता रहता है तेरे दिमाग में। अच्छा मेरे दिमाग में तो सिर्फ चलता रहता है और तुम दोनों तो उसे हकीकत बना देते हो। अच्छा छोड़ ये सब, तूने शिवम को इम्प्रेस करने के लिए और क्या किया? त्रिवेणी को उस दिन का सीन याद आ जाता है तो वो कुछ नहीं बोलती। साक्षी बोली, मतलब तूने? त्रिवेणी ने उसे गुस्से में घूरा तो साक्षी बोली, अरे यार अब नहीं किया तो कर लेना, अब तो तेरी ही प्रॉपर्टी है, जितना चाहे फूल लगाओ या फिर जितना चाहे फसल काटो। त्रिवेणी उसे मारते हुए बोली, तू कितनी दुष्ट हो गई है, अब तो तेरा कुछ करना ही पड़ेगा। कुछ देर में दोनों घर आ जाते हैं तो साक्षी हाल में बैठते हुए बोली, आंटी आंटी अंकल कहाँ हैं आप सब लोग? त्रिवेणी उसके बगल में बैठकर टीवी का रिमोट उठाकर टीवी खोलते हुए बोली, आज घर पर कोई नहीं है तो चिल्लाने से कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि सब लोग पापा के फ्रेंड के बर्थडे पार्टी में गए हैं। साक्षी उसकी तरफ देखते हुए बोली, मतलब इसलिए तूने मुझे आज रुकने के लिए बोला क्योंकि घर पर कोई नहीं है? त्रिवेणी उठते हुए बोली, क्या खाना है तुझे बता दे, आज मैं तेरे पसंद का बना देती हूँ। साक्षी उसके पीछे जाते हुए बोली, ठीक है, अब तू इतना प्यार से पूछ रही हो तो फिर मैं भी क्या कर सकती हूँ। त्रिवेणी किचन में गई और कॉफ़ी बनाने लगी। साक्षी वहीं बगल में स्लैब पर बैठ गई और कुछ ना कुछ बोलकर उसे परेशान करने लगी। दो दिन बीत चुके थे। साक्षी और त्रिवेणी भी एनजीओ के काम से मुंबई के लिए निकल चुकी थी। उन्हें वहाँ के बच्चों के साथ कुछ सेमिनार अटेंड करने थे। देव भी शिवम और अंगद को ज्वाइन कर चुका था। तीनों को ही कोई सीक्रेट मिशन कंप्लीट करना था। त्रिवेणी और साक्षी ने होटल में रुकने का डिसाइड किया और एयरपोर्ट से कैब लेकर होटल के लिए निकल गई। आधे घंटे बाद उनका होटल आ गया। दोनों अंदर गई। हाल में साक्षी की नज़र अपने हाथ पर गई तो उसका ब्रेसलेट उसे कहीं नहीं दिखा। साक्षी बोली, यार मेरा ब्रेसलेट नहीं दिख रहा है, एक काम कर तू अंदर चल, मैं अभी बाहर देख कर आती हूँ, कहीं बाहर तो नहीं गिर गया। त्रिवेणी बोली, छोड़ ना यार, मैं तुझे दूसरा दिला दूँगी।
साक्षी बोली, बिल्कुल नहीं, वो मेरा फेवरेट था, बस दो मिनट में आ रही हूँ, अगर नहीं मिला तो फिर तो तुझे ही दिलाना है। बोलकर जल्दी से बाहर जाने लगी। वो इतनी जल्दबाजी में थी कि बिना सामने देख सामने वाले बंदे से अचानक टकरा गई और बिना संभले नीचे गिर गई। साक्षी नीचे थी और वो ऊपर। दो मिनट बाद उसे ध्यान आया तो आँखें खोल कर बोली, अबे अंधे कहीं के, तुम्हें दिख नहीं रहा है क्या जो? बोलते बोलते वो रुक गई क्योंकि जिससे वो टकराई थी वो कोई और नहीं बल्कि अंगद ही था जो फ़िलहाल में उसके ऊपर था। साक्षी उसे धक्का देकर उठते हुए बोली, बेवकूफ़ कहीं के, दिख नहीं रहा तुम्हें कि मैं कब से दबी हुई है तुम्हारे इस तीन कुंटल के पहाड़ के नीचे और तुम अंधे की तरह देखे जा रहे हो। अंगद उसके पास आकर बोला, क्या हम पहले मिल चुके हैं? क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मैंने आपको कहीं देखा है। साक्षी बोली, नहीं, मैंने तुम्हें कहीं नहीं देखा, तो अपने ये चोंच सा शकल कहीं और लेकर जाओ, समझे? और उसे साइड करते हुए आगे जाने लगी। अंगद अपने बालों में उंगली डालकर हंसते हुए खुद से बोला, अच्छा तो तूफान एक्सप्रेस मुझे नहीं पहचानती, चलो थोड़ा देखा जाए आखिर मैडम इतना अकड़ क्यों रही हैं। लगता है उस दिन की वजह से कुछ ज़्यादा ही नाराज़ हैं, सर भी बोल रहे थे कि मैंने कुछ ज़्यादा ही बोल दिया था। अंगद उसके पीछे जाते हुए बोला, हेलो मिस, क्या मैं आपका नाम जान सकता हूँ? क्योंकि मुझे लगता है हम पहले भी मिल चुके हैं, लेकिन कहाँ मिले हैं कुछ सही से याद नहीं आ रहा है। तो साक्षी खुद से बोली, उस दिन तो बड़ा भाव खा रहा था, आज इतना पीछे क्यों पड़ा है? कहीं इसका कुछ प्लानिंग तो नहीं है? नहीं साक्षी, इसके चक्कर में बिल्कुल मत पड़ना, ये देखने में ही बस अच्छा है, दिमाग तो कहीं बेच आया है। अंगद जल्दी से जाकर उसका हाथ पकड़ते हुए बोला, क्या हम सच में नहीं मिले हैं? क्योंकि साक्षी अपना हाथ छुड़ाते हुए बोली, अगर मिले भी हैं तो भी मैं आपको बिल्कुल याद नहीं करना चाहती, और अगर अब मेरे पीछे आए ना तो सोच लेना। अंगद बोला, क्या करेंगी अगर आपके पीछे आया तो? साक्षी घूरते हुए बोली, सर फोड़ दूंगी तुम्हारा, इसलिए मेरे पीछे मत आना। अंगद बोला, आपको इतना गुस्सा क्यों आ रहा है, क्या मैं जान सकता हूँ या फिर मुझे देखकर आ रहा है? वैसे एक बात तो मैंने आपको बताया ही नहीं, लड़कियाँ मरती हैं मुझ पर और एक आप हैं जो गुस्सा कर रही हैं। साक्षी ने सुना तो गुस्से में खुद से बोली, इसलिए इतना भाव खा रहा था उस दिन और आज अपनी तारीफ में कसीदे पढ़ रहा है, इसकी तो। त्रिवेणी उसे ढूंढते हुए वापस से उधर ही आ गई। जब साक्षी को किसी से लड़ते देखा तो उसके पास आकर बोली, तू यहाँ क्या कर रही है? तू ब्रेसलेट ढूंढने आई थी ना, फिर अब यहाँ? फिर अंगद को देख कर बोली, आप क्या जानते हैं साक्षी को? साक्षी बोली, नहीं। अंगद बोला, बिल्कुल। दोनों ने साथ में बोला तो त्रिवेणी बारी बारी से दोनों को देखने लगी। साक्षी बोली, मैं नहीं जानती इसे। अंगद बोला, तो मैं कौन सा जानता हूँ आपको, वो तो अभी अभी पहचान हुई है तो सोचा बोल दूँ। साक्षी बोली, कब पहचान हुई और क्या मैं तुम्हारा या तुम मेरा नाम जानते हो जो पहचान की बात कर रहे हो? अंगद बोला, तो उसमें क्या बात है, वो तो कभी भी हो सकता है। बाय द वे मेरा नाम अंगद अवस्थी है, आप दोनों का शुभ नाम? साक्षी बोली, मैंने तो नहीं पूछा तुम्हारा नाम, और हम दोनों का नाम तुम्हें जानने की कोई ज़रूरत नहीं है। और त्रिवेणी का हाथ पकड़कर अंदर जाने लगी। अंगद बोला, अरे कम से कम नाम तो बताती जाओ। लेकिन तब तक साक्षी त्रिवेणी को लेकर जा चुकी थी। तो अब अंगद भी दूसरी तरफ चला गया। कुछ देर बाद उसे शिवम का फ़ोन आया तो जल्दी से उसके पास जाने के लिए निकल गया।
साक्षी रूम में आई तो गुस्से में बोली, समझता क्या है अपने आप को, बड़ा आया नाम बताने वाला चपड़गंजू कहीं का। उस दिन बहुत शो कर रहा था और आज हम्म। त्रिवेणी बोली, साक्षी क्या हुआ, तू अकेले अकेले क्या बड़बड़ा रही है और क्या सच में तू नहीं जानती उसे? साक्षी बोली, बिल्कुल भी नहीं, बोलकर गुस्से से बाथरूम में चली गई। साक्षी बाथरूम में चली गई तो त्रिवेणी बोली, इसका भी कुछ नहीं हो सकता, जब देखो तब किसी न किसी से लड़ती रहती है। अंगद देव और शिवम के पास जा चुका था, तीनों अपने काम में सब कुछ भूल कर पूरी तरह से लग चुके थे। कुछ देर बाद साक्षी बाथरूम से बाहर आई तो त्रिवेणी बाहर उसका इंतज़ार कर रही थी। साक्षी उसके पास आकर बोली, यार चल भूख लगी है, कुछ खा कर आते हैं। आते ही उसकी वजह से मूड ख़राब हो गया। त्रिवेणी धीरे से बोली, कब तेरा मूड ख़राब नहीं होता है जो अभी नया ख़राब हुआ है। साक्षी उसे घूरते हुए बोली, तू कुछ बोल रही है? त्रिवेणी उसके पास आते हुए बोली, नहीं नहीं मैंने कहाँ कुछ बोला, चल मुझे भी कब से भूख लगी है, मैं भी तेरा ही इंतज़ार कर रही थी। साक्षी ने कुछ नहीं कहा और उसके साथ बाहर आ गई। दोनों बाहर आकर खाना खाया और त्रिवेणी ने सेमिनार अटेंड करने की बात कॉल करके पूछी तो पता चला कल से होगा। इसके बाद दो दो दिन के बाद अलग अलग जगह पर होगा। साक्षी बोली, चल आज मुंबई घूम आते हैं। त्रिवेणी बोली, नहीं यार आज थक गए हैं, आज आराम करते हैं, किसी और दिन चलेंगे। साक्षी बोली, ठीक है तो तू बैठ, मैं अकेले ही चली जाऊंगी, वैसे भी आते ही मेरा मूड ख़राब हो गया। त्रिवेणी बोली, यार कहाँ से लाकर फंस गई मैं इसको, इससे अच्छा तो मैं अकेली ही चली आती। साक्षी बोली, फिर कुछ कहा तुमने? मुझे लग ही रहा था तुम मुझे लाकर कोस रही होगी कि क्यों लाया मुझे, है ना यही बात है ना? त्रिवेणी बोली, नहीं यार मैं तो सोच रही थी, अच्छा चल घूम ही आते हैं, क्या पता तेरा मूड फ्रेश हो जाए। साक्षी एक्साइटेड होते हुए बोली, तू सच बोल रही है? त्रिवेणी बोली, हाँ तो तुम्हें क्या लगता है मैं तुझसे झूठ बोलूँगी? फिर थोड़ा गुस्सा होते हुए बोली, लेकिन मैं तुझसे झूठ क्यों बोलूँगी, ज़रा बता तो। साक्षी बोली, वो सब छोड़, चल अब जल्दी से तैयार होकर फिर निकलते हैं और मुझे जुहू बीच भी चलना है, उसके बाद इंडिया गेट, उसके बाद। त्रिवेणी बोली, बस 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 कर मेरी माँ, अभी दो तीन महीने हम घूम घूम कर सेमिनार ही अटेंड करना है, तो तू सब आराम से घूम लेना और जहाँ जहाँ और जो भी देखना होगा उसे देख लेना, समझी? मैं कुछ नहीं कहूँगी। साक्षी उसे ज़बरदस्ती खींचकर अंदर ले गई और फिर जल्दी से उसको और ख़ुद को तैयार होकर दोनों निकल गए घूमने के लिए। कैब मुंबई के सड़कों पर सरपट दौड़ रही थी और साक्षी एक्साइटेड होकर त्रिवेणी को कभी इधर तो कभी उधर कुछ ना कुछ दिखा रही थी। त्रिवेणी शांति से बस उसके हाँ में हाँ मिला रही थी। दोनों इसके पहले भी कितनी बार सबके साथ आ चुकी थी, लेकिन साक्षी फिर भी उसे सब कुछ उतना ही एक्साइटेड होकर दिखा रही थी जैसे वो दोनों पहली बार आई हों। कुछ देर में दोनों इंडिया गेट पहुंच गई। साक्षी कैब से उतर गई। त्रिवेणी ने कैब को पैसा दिया और उसके पीछे आ गई। इधर किसी को लेने के लिए शिवम ने अंगद को भी इंडिया गेट ही भेजा था, जो उनको इस केस में मदद करने वाला था। साक्षी त्रिवेणी का हाथ पकड़कर बिना सामने देखे कुछ ना कुछ बोलते हुए आगे जा रही थी। त्रिवेणी बोली, यार कम से कम आगे तो देख, नहीं तो फिर किसी से भिड़ जाएगी।
साक्षी बोली, कुछ नहीं होगा, उधर देख ताज होटल। त्रिवेणी बोली, दिख रहा है मुझे, और अगली बार याद नहीं तुझे जब हम सब आए थे तो उसमें खाना खाने गए थे। साक्षी बोली, याद है, फिर भी तुझे फिर से याद दिला दे रही हूँ। बोलते बोलते सामने किसी से लड़ गई। इसके लड़ने से इसके हाथ से त्रिवेणी का हाथ छूट गया और त्रिवेणी भिड़ने से बच गई। त्रिवेणी गुस्सा होते हुए बोली, साक्षी क्या करती है तू, और तू कब से बोल रही है सामने देख कर चल, लेकिन नहीं तुझे तो आज। साक्षी सामने वाले को पूरे गुस्से और एटीट्यूड के साथ घूरे जा रही थी। त्रिवेणी अपने मन में बोली, अरे ये तो होटल वाला है, ये यहाँ क्या कर रहा है? अंगद साक्षी को देख कर बोला, आपके पास कोई काम नहीं है जो सुबह से मुझसे भिड़ रही हैं, फिर बाद में सारा इल्ज़ाम मेरे ऊपर लगा देंगी। शिवम त्रिवेणी और वर्तिका और देव की ज़िंदगी का सफ़र कैसा होगा? बहुत सारे रोमांच और रहस्य से पर्दा उठना अभी बाकी है, तो देखते रहिए कहानी का अगला भाग। अगर आपको कहानी अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं कहानी के अगले भाग में।